नमस्कार दोस्तों, सावन के महीने में पड़ने वाला मंगलवार को मंगला गौरी व्रत रखा जाता है। मंगला गौरी व्रत की पूरी पूजा विधि और इसका महत्व मैं आज आपको बताऊंगी। आप लोग पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। वैसे तो सावन का पूरा महीना भगवान शिव और माता पार्वती को समर्पित होता है। सावन के महीने में और सोमवार के दिन दोनों भगवान शिव को समर्पित होते हैं। इस दिन व्रत रखकर भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा आराधना की जाती है। जब सावन के महीने का सोमवार इन दोनों का एक साथ होता है तो सावन सोमवार का महत्व और अधिक बढ़ जाता है। मान्यता है कि सावन सोमवार को भगवान शिव की पूजा की जाती है। उसी के दूसरे दिन मंगलवार को माता मंगला गौरी की पूजा की जाती है, यानी माता पार्वती को प्रसन्न किया जाता है। मंगलवार का दिन माता पार्वती को समर्पित होता है। सावन के मंगलवार को मंगला गौरी अर्थात माता पार्वती को प्रसन्न करने के लिए सुहागिन महिलाएं मंगला गौरी का व्रत रखकर अखंड सौभाग्यवती होने का वरदान प्राप्त करती हैं। सावन के मंगलवार को सुहागिन महिलाएं पूरे दिन व्रत रखकर शाम को मंगला गौरी की विधि विधान से पूजा अर्चना करती हैं और व्रत कथा तथा श्रावण करती हैं कि यह पढ़ती हैं कि मंगल गौरी प्रसन्न होकर अखंड सौभाग्यवती होने का तथा पुत्र प्राप्ति का वरदान दें। मंगला गौरी का व्रत कुंवारी कन्याएं भी रख सकती हैं। अच्छे वर की प्राप्ति के लिए सावन के प्रत्येक मंगलवार को सुहागिन महिलाएं पूरे विधि विधान से इस व्रत का अनुष्ठान करती हैं और इसे सोलह मंगलवार तक रखा जाता है। सोलह मंगलवार पूरे होने पर इस व्रत का उद्यापन किया जाता है। पूरा डिटेल में आप पूरा वीडियो देखिएगा, पूरी डिटेल में इसकी पूरी विधि बताऊंगी मैं। चलिए शुरू करते हैं। मंगला गौरी व्रत के विशेष नियम होते हैं, तो वह नियम पहले सुन लीजिए। इस व्रत को करने वाले व्रती को सूर्योदय से पहले ही स्नान कर लेना होता है। इसके बाद नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान आदि करके साफ वस्त्र धारण करना चाहिए। इसके माता गौरी की तस्वीर या मूर्ति को चौकी पर लाल रंग का कपड़ा बिछा करके उस पर स्थापित करें। आपके पास मूर्ति या फिर माता की तस्वीर ना हो तो आप मिट्टी की मूर्ति या हल्दी की भी आप मूर्ति बना सकते हैं। पिसी हुई हल्दी को हल्का सा गीला करके आप मूर्ति बनाएं माता पार्वती की, उसकी आप पूजा करें। इसके बाद संकल्प लेना चाहिए और आटे से निर्मित सोलह दीपक बनाने चाहिए। सोलह दीपक ना बनाना चाहें तो एक चौमुखी दीपक बनाएं, उसमें चारों कोनों पर चार चार बातियां लगा दें और आप उन्हें जलाएं। इस तरीके से आप सोलह बातियों को प्रज्वलित करें। इसके बाद पूजन की शुरुआत करें। इस पूजन में षोडश उपचारण में माता को सुहाग की सामग्री अर्पित करनी चाहिए, तो सोलह सुहाग की सामग्री आप अर्पित करें, सोलह श्रृंगार अर्पित करें। इसके बाद फल फूल माला मिठाई और सुहाग की वस्तुओं को आप माता को अर्पित करें और सोलह की संख्या में ही आपको इन वस्तुओं को लेना है। अगर आप सोलह तरीके के फूल या फिर एक ही फूल, सोलह फूल लेंगे एक ही तरीके का, वह माता को अर्पित करेंगे तो वह माता आपसे अति प्रसन्न हो जाएंगी। पूजन समाप्ति के बाद आरती पढ़ें, कथा पढ़ें। कथा ज़रूर सुननी चाहिए। कथा आप मेरे चैनल के द्वारा सुन सकते हैं, मैंने डाली हुई है। माँ से अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए आप विनती करें और हाथ जोड़कर माँ से आशीर्वाद लें, सुहाग जरूर लें। पूजा हो जाने के बाद कुछ समय के बाद आप माता से सुहाग जरूर लें। सुहाग किस तरीके से लिया जाता है वह वीडियो भी मेरे चैनल पर डला हुआ है। लास्ट करवा चौथ की पूजा के बाद मैंने सुहाग लेने का भी वीडियो डाला हुआ है, उसमें से आप देख सकते हैं माता पार्वती से सुहाग किस तरीके से लिया जाता है। तो ज्योतिषाचार्यों के अनुसार इस व्रत में एक बार अन्न ग्रहण करना चाहिए, तो आप अन्न ग्रहण कर सकते हैं। व्रत रखें, एक समय का व्रत रखें और पूजा करने के बाद आप एक समय आप भोजन ग्रहण कर सकते हैं। इस व्रत को उद्यापन के लिए आपको इसी तरीके से पूजा करनी है। पूजा करने के बाद आपको सोलह स्त्रियों को भोजन के लिए आमंत्रित करना है। भोजन अगर ना करा पाएँ तो आप उन्हें प्रसाद जरूर देने के लिए व्यवस्था कर लें। तो सोलह स्त्रियों को सोलह श्रृंगार और प्रसाद देने के लिए आप सारी सामग्रियों को एकत्रित करें। अगर कोई सुहागिन महिलाएं मंगला गौरी व्रत का उद्यापन कर रही है तो उसे अपने पति के साथ हवन करना चाहिए। इस व्रत के उद्यापन विधि में अगर कोई भी कन्या पूरी कर रही है तो उसे अपने माता-पिता के साथ हवन करना चाहिए। इसके बाद माँ गौरी का, मंगला गौरी का व्रत की तरह ही विधिवत पूजन करना चाहिए और माँ को लाल वस्त्र, श्रृंगार की पूरी सामग्रियाँ अर्पित करनी चाहिए। आपकी स्वेच्छा अनुसार आप सोलह श्रृंगार की सामग्रियाँ सोलह स्त्रियों को बांट सकते हैं या फिर आप एक एक कोई सुहाग का सामान भी सोलह स्त्रियों को बांट सकते हैं। साथ में माता का प्रसाद भी उन्हें दें। प्रसाद में हलवा, पूरी, खीर या फिर आप आटे से बने लड्डू या फिर बेसन से बने लड्डू को आप भोग भी दे सकते हैं। तो इस तरीके से आप मंगला गौरी व्रत का उद्यापन कर सकते हैं। मंगला गौरी व्रत की पूजा विधि और उद्यापन का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे
और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। तो दोस्तों, पूजा पाठ कथा कहानी से रिलेटेड हर एक जानकारी मैं आप लोग को देती हूँ, वीडियो भी बना करके डालती हूँ, आप लोग देखिएगा। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माता।